हेलो फ्रेंड्स, welcome back. तो फ्रेंड्स, आज की वीडियो में बात करने वाला हूँ जो Indian coastguard में न्यू वैकेंसीज आई हुई हैं, तो कौन-कौन इसमें अप्लाई कर सकता है, एज लिमिट क्या रहने वाली है, पेपर पैटर्न क्या होता है, पेपर कैसे होता है, पूरा डिटेल में बताने वाला हूँ। तो वीडियो को अंतिम तक जरूर देखें ताकि आपको जॉब से रिगार्डिंग सारी इंपॉर्टेंट कंप्लीट इन्फॉर्मेशन मिल पाए। तो चैनल से फर्स्ट टाइम जुड़े हो तो सब्सक्राइब करें, वीडियो को शेयर करें। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो जे रहा फ्रेंड्स आपका ऑफिशियल नोटिफिकेशन, जहाँ पे आप देख सकते हो Navik, Navik डोमेस्टिक ब्रांच यांत्रिक का, और एप्लीकेशन आप 2 जुलाई से लेकर 16 जुलाई के बीच ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हो। तो 10+2 आपने अगर Navik जनरल ड्यूटी के लिए 10+2 आपने और फिजिक्स के साथ पास किया होना चाहिए। Navik यानी कि डीबी के लिए 10th पास आपका होना चाहिए, यांत्रिक के लिए 10th पास आपने किया हो या डिप्लोमा हो आपके पास, आप इसमें अप्लाई कर सकते हो। ठीक है, तो जहाँ पे देख सकते हो जो भी आपका इंजीनियरिंग का मैक्सिमम एज इसकी 18 से लेके 22 तक है। अगर आपने Navik GD और यांत्रिक में करना है, 1 फेब से लेके 31 जनवरी 2004 तक अप्लाई कर सकते हो। Navik DB में 1 अप्रैल से लेके 31 मार्च 2004 तक आप इसमें अप्लाई कर सकते हो। तो जहाँ पे आप वैकेंसीज देख सकते हो, जीडी की कितनी है 103, डोमेस्टिक ब्रांच में कितनी है 23, मैकेनिकल में कितनी है 8, इलेक्ट्रिकल में 6 और इलेक्ट्रॉनिक्स में 6। टोटल आपकी कितनी वैकेंसी बन जाती हैं 350 के अराउंड जे बन जाती हैं। ठीक है, तो इधर इतनी वैकेंसीज हो जाती हैं। जहाँ पे आपका क्या लिखा हुआ है, Navik DB का सेक्शन 1 का आपका एग्जामिनेशन है, तो आपको पासिंग मार्क्स कितने चाहिए, 30 चाहिए। और आपको Navik GD में टोटल कितने चाहिए मार्क्स पासिंग, 50 मार्क्स पासिंग चाहिए दोनों सेक्शन और सेक्शन 1 और सेक्शन 2 को मिला के। सेक्शन 2 का अगर आप दे रहे हो तो आपको 20 मार्क्स चाहिए। सेक्शन 1 में आपके 40 मैक्सिमम मार्क्स 60 होंगे, 45 मिनट दिए जाएंगे, 60 क्वेश्चन आपके रहेंगे। 20 मैथ के, 10 साइंस के, 15 इंग्लिश के, 10 रीजनिंग के, 5 gk के। सेक्शन 2 में 25 मैथ, 25 फिजिक्स। सेक्शन 3 में इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग 50, electric on electronic engineering 50, mechanical engineering 50, इस तरह आपका रहने वाले हैं जो मार्क्स आपके रहेंगे। ठीक है, तो आपका फिर इसमें स्टेज 2 रहेगा, स्टेज 3 रहेगा, इसी के बेस पे आपका रहेगा और आपका इसमें जो कोई भी नेगेटिव मार्किंग नहीं होता। तो इस वीडियो में बस इतना ही। डाउट होगा तो कमेंट सेक्शन में जरूर पूछिए। इस वीडियो में बस इतना।